हाँ तो दोस्तों, आज हम जिस एप्लीकेशन के बारे में बताने वाले हैं उस एप्लीकेशन का पहले आप प्रूफ देखो। आज हमने जिस भाई का लोन अप्लाई किया है उसको यहाँ पर पूरे डेढ़ लाख रुपए तक की लोन अप्रूव हुई है और यहाँ पर दस हज़ार रुपये की लोन हमारे बैंक अकाउंट में हमने ट्रांसफर भी कर ली है। और ये जो एप्लीकेशन मैं बताने वाला हूँ एक R B I registered N B F C approve application है और यहाँ पर आप चाहे सेलेक्ट पर्सन हो या सेल्फ एम्प्लॉय, किसी भी कैटेगरी में यहाँ से आसानी से लोन ले सकते हो। तो कौन सी एप्लीकेशन है, कैसे लोन अप्लाई करना है, सारी जानकारी इस वीडियो में हमने बताई हुई है। तो अगर आप भी लोन लेना चाहते हो तो ये वीडियो शुरू से लेकर अंत तक जरूर देख लो। अगर आप एलिजिबल हो गए तो आपको हंड्रेड परसेंट यहाँ पर लोन मिलेगी। सो नमस्कार दोस्तों, Jaggu Gyan में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर देना और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, जिससे हमारे हर आने वाले इसी तरीके से न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। हाँ तो दोस्तों आज हम जिस एप्लीकेशन के बारे में बताने वाले हैं उसके आप पहले रेटिंग देखो, 4.1 की रेटिंग है और एक मिलियन से भी ज़्यादा लोगों ने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड किया हुआ है। और यहाँ पर दोस्तों हम इसके लोन की बात करें तो यहाँ पर दस हज़ार रुपये से लेकर तीन लाख रुपए तक की लोन यह कंपनी प्रोवाइड करती है, जिसमें चौदह परसेंट से लेकर छत्तीस परसेंट तक इंटरेस्ट लगाई जाएगा, चार परसेंट से लेकर छह परसेंट तक प्रोसेसिंग फीस लगाई जाएगी और तीन महीने से लेकर छत्तीस महीने का टेन्योर मिलेगा। हंड्रेड परसेंट डिजिटल प्रोसेस रहेगा और कोई भी फिजिकल डॉक्यूमेंट देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब यहाँ पर हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो आप चाहे सेलेक्ट पर्सन हो, प्रोफेशनल हो, सेल्फ एम्प्लॉय हो, किसी भी कैटेगरी में यहाँ पर आपको आसानी से लोन मिल जाती है। उसके अलावा आप इसके एग्जिस्टिंग कस्टमर हो तो आपकी उम्र इक्यावन ईयर से लेकर पैंसठ ईयर के बीच होनी चाहिए और आप नए यूजर हो तो आपकी उम्र इक्कीस ईयर से लेकर अट्ठावन ईयर के बीच होनी चाहिए और आपकी हाउस होल्ड इनकम तीन लाख रुपया है तो आपको यहाँ पर आसानी से लोन मिल जाती है। ठीक है, तो अब ये कंपनी कौन सी है उसके बारे में हम दोस्तों वीडियो में बीच में या तो वीडियो के लास्ट में बता देंगे, क्योंकि मैं जब भी पहले एप्लीकेशन का नाम बता देता हूं तो आप ये वीडियो पूरा नहीं देखते और डायरेक्ट लोन अप्लाई करने लग जाते हो और बाद में फंसते हो तो मुझे कमेंट करते हो। तो इसी वजह से दोस्तों मैंने अभी एप्लीकेशन को हाइड करके रखा है, वीडियो के बीच में या लास्ट में आपको एप्लीकेशन का नाम पता चल जाएगा। लेकिन अप्लाई करने से पहले ये वीडियो पूरा देख लो ताकि आपको सारा प्रोसेस समझ में आ जाए। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पर हम इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो यहाँ पर कुछ इंटरेक्शन आएगा, साइड में स्क्रॉल करेंगे तो नीचे एक ऑप्शन मिलेगा डन, उस पर हमें क्लिक करना है। तो हमसे मोबाइल नंबर पूछा जाएगा, मोबाइल नंबर यहाँ पर हम एंटर करेंगे और गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो यहाँ पर ऑटो में ही एंटर हो जाएगा और हमारा मोबाइल नंबर ऑटो में ही वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हमसे कुछ परमिशन पूछी जाएगी तो यहाँ पर एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करिए, सारी परमिशन को अलाउ कर देंगे। तो हमारे सामने यहाँ पर दोस्तों लोन का प्रोडक्ट आएगी, यहाँ पर हम personal loan भी ले सकते हैं और होम लोन भी ले सकते हैं। तो आज हम बात करेंगे personal loan की, तो यहाँ पर personal loan वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर personal loan में बताया गया है कि कुछ स्टेप के अंदर आप यहाँ से दस हजार रुपये से लेकर तीन लाख रुपए तक की लोन ले सकते हो। मात्र पंद्रह मिनट का समय लगेगा लोन एप्लीकेशन प्रोसेस कंप्लीट होने में। तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा क्लिक फॉर कैश इन पंद्रह मिनट, उस पर हमें क्लिक करना है। तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा और यहाँ से शुरू होता है लोन अप्लाई करने का प्रोसेस। अब यहाँ पर दोस्तों इस लोन को लेने के लिए हमें टोटल चार स्टेप कंप्लीट करने होंगे। पहला हमें एलिजिबिलिटी चेक करनी है, उसके बाद डॉक्यूमेंटेशन अपलोड करना है और उसके बाद हमें अप्रूवल मिलेगी और उसके बाद ये लोन अमाउंट हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर की जाती है। तो पहले में दोस्तों हमारे एलिजिबिलिटी चेक करनी है, तो सबसे पहले यहाँ पर हमसे पैन कार्ड नंबर पूछा जाएगा, वो यहाँ पर हम एंटर करेंगे, इस बॉक्स पर टिक करेंगे और नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। तो हमारे पैन कार्ड में जो नाम होगा वो यहाँ पर आ जाएगा, हमारा पैन कार्ड नंबर यहाँ पर आ जाएगा। अब यहाँ पर हमें जेंडर चूज करना है और हमारा एरिया का पिन कोड नंबर यहाँ पर एंटर करना है और सिंपली कंफर्म पर क्लिक कर देना है। तो हमसे एम्प्लॉयमेंट टाइप पूछा जाएगा कि हम सेल्फ पर्सन है, प्रोफेशनल है या सेल्फ एम्प्लॉय है। तो आज मैं जिस भाई का लोन अप्लाई कर रहा हूँ वो एक सेल्फ एम्प्लॉय कैटेगरी में आते हैं, तो यहाँ पर हम सेल्फ एम्प्लॉय कैटेगरी चूज करेंगे। तो उसके आधार पर यहाँ पर हमें कुछ डिटेल फिल करनी होगी, जैसे कि यहाँ पर हमारा इंडस्ट्री टाइप हमें चूज करना है कि कौन से इंडस्ट्री में हम काम करते हैं। उसके बाद यहाँ पर मंथली इनकम एंटर करनी है और प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। प्रोसीड करने के बाद पीछे हमने जो भी डिटेल दी होगी वो यहाँ पर कंफर्मेशन के लिए आ जाएगी, उसे हमें एक बार अच्छे से देख लेना है और यहाँ पर सिंपली प्रोसीड पर फिर से क्लिक कर देना है। जैसे प्रोसीड पर फिर से क्लिक करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा, हमारा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पर चेक होगा और यहाँ पर थोड़ी देर में बता दिया जाएगा हम कितने तक के लोन के लिए यहाँ पर एलिजिबल है। अब यह फाइनल अमाउंट नहीं है, लेकिन यहाँ पर आप देखोगे तो हमें डेढ़ लाख रुपए तक के लोन की ऑफर मिल चुकी है। यहाँ पर बताया गया है कि congratulation you have a one loan offer, यानी कि हमारे लिए एक लोन ऑफर निकल के आई है जिसमें हमें डेढ़ लाख रुपए के लोन मिल सकते हैं। लेकिन अभी ये फाइनल अमाउंट नहीं है, फाइनल अमाउंट के लिए हमें अभी डॉक्यूमेंट अपलोड करना है और उसके बाद यहाँ पर हमें अप्रूवल मिलेगा। अब डॉक्यूमेंट हमें आधार कार्ड और पैन कार्ड की डिटेल देनी होगी और बैंक स्टेटमेंट भी अपलोड करना होगा, वो यहाँ पर बताया गया है, ठीक है। उसके बाद हमें फाइनल अप्रूवल मिलेगी। तो अभी यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा प्रोसीड, उस पर हमें क्लिक कर देना है। तो हमारा पहला स्टेप यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। अब यहाँ पर हमें डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, तो डॉक्यूमेंट में हमें तीन स्टेप अपलोड करने होंगे। हमें पहले एड्रेस वेरीफाई करना है, उसके बाद पैन कार्ड की डिटेल देनी है और उसके बाद सेल्फी देनी है। तो एड्रेस वेरिफिकेशन में हमें आधार कार्ड की डिटेल देनी होगी। तो आधार कार्ड की डिटेल देने के लिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आधार ओटीपी वेरिफिकेशन, उस पर हमें क्लिक करना है। तो हमारे सामने नेक्स्ट पेज ओपन होगा जिसमें हमारे आधार कार्ड वेरीफाई करने के लिए बहुत सारे ऑप्शन दिए हुए हैं। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन है डिजी लॉकर केवाईसी, उस पर हमें क्लिक करना है। तो हमसे यहाँ पर डिजी लॉकर की कुछ परमिशन पूछी जाएगी, तो यहाँ पर हमें इस बॉक्स पर टिक करना है और ऑथेंटिकेशन आधार पर क्लिक करना है। तो हमें रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा डिजी लॉकर पर, जिसमें यहाँ पर हमें आधार कार्ड नंबर एंटर करना है, यहाँ पर कैप्चा कोड शो करेगा वो यहाँ पर एंटर करना है और नेक्स्ट पर क्लिक करना है। तो हमारे आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो यहाँ पर एंटर करेंगे और सबमिट पर क्लिक करेंगे। तो हमसे यहाँ पर डिजी लॉकर का सिक्स डिजिट का पिन पूछा जाएगा। अगर हमारे पास डिजी लॉकर में अकाउंट होगा तो ये पिन हमारे पास होगा, अदरवाइज रैंडमली कोई भी सिक्स डिजिट का पिन यहाँ पर हम एंटर कर सकते हैं। और उसके बाद सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा। अब यहाँ पर दोस्तों हमें पैन कार्ड की डिटेल भी देनी है, तो यहाँ पर हमें पैन कार्ड नंबर एंटर करना होगा और यहाँ पर फेच डॉक्यूमेंट पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप देखोगे तो हमारा आधार कार्ड भी अपलोड हो चुका है और पैन कार्ड भी अपलोड हो चुका है। अब नीचे यहाँ पर स्क्रॉल करके हमें एक सेल्फी अपलोड करनी है, तो यहाँ पर क्लिक योर सेल्फी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और हमारी एक सेल्फी अपलोड कर देंगे। सेल्फी अपलोड करने के बाद हमारे सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें अब यहाँ पर हमारा डॉक्यूमेंटेशन अपलोड हो चुका है। अब यहाँ पर हमें अप्रूवल लेना है, तो अप्रूवल लेने के लिए अभी हमें यहाँ पर हमें बैंक स्टेटमेंट अपलोड करना होगा।
तो अब यहाँ पर बैंक स्टेटमेंट आप तीन तरीके से अपलोड कर सकते हो। एक तो नेट बैंकिंग से भी कर सकते हो, एक पीडीएफ भी अपलोड कर सकते हो, और अगर आपके बैंक में मोबाइल नंबर लिंक है तो आप रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से भी यहाँ पर बैंक स्टेटमेंट अपलोड कर सकते हो। तो इनमें से आपको जो भी कंफर्टेबल लगे वहाँ से आपको अपना बैंक स्टेटमेंट तीन महीने का अपलोड करना है। तो अब यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक करना है। तो सबसे पहले हमें बैंक चूज करनी है कि कौन सी बैंक में हमारा अकाउंट है, उसी में से हमारा बैंक स्टेटमेंट हमें अपलोड करना होगा। और बैंक चूज करने के बाद यहाँ पर हमें अपना बैंक स्टेटमेंट अपलोड कर देना है। बैंक स्टेटमेंट अपलोड करने के बाद यहाँ पर हमारा एलिजिबिलिटी फाइनल चेक होगा और तुरंत हमें बता दिया जाएगा कि हम कितनी लोन के लिए एलिजिबल है। तो यहाँ पर आप देखोगे तो हमें पूरे दस हज़ार रुपये तक की लोन यहाँ पर मिल चुकी है। अब ये फाइनल अमाउंट है। अब ये जो लोन मिलती है वो हमारे बैंक स्टेटमेंट का आधार पर ही मिलती है। हमारे बैंक में रेगुलर कितनी सैलरी आती है उसके बेसिस पर ही यहाँ पर हमें अप्रूवल मिलती है। अगर आपकी सैलरी ज़्यादा आती होगी या आप एक बिजनेसमैन होगे तो आपके अकाउंट में हर मंथ ज़्यादा का ट्रांजैक्शन होता होगा तो आपको यहाँ पर ज़्यादा अमाउंट की लोन मिलेगी। हमारे इस भाई के केस में हर मंथ पंद्रह हज़ार का ट्रांजैक्शन होता है तो उसके हिसाब से यहाँ पर उसको दस हज़ार रुपये की लोन मिली है, ठीक है। अब इस लोन पर टेन्योर फिक्स रहेगा, बारह महीने का टेन्योर मिला है और नौ सौ इक्यावन रुपया हर मंथ ई एम आई पे करना होगा। अब यहाँ पर दोस्तों व्यू चार्ज एंड समरी देखना चाहो तो भी देख सकते हो और रीपेमेंट शेड्यूल देखना चाहो तो भी यहाँ पर आप देख सकते हो। अदरवाइज यहाँ पर आपको कंफर्म पर क्लिक कर देना है। जैसे कंफर्म करेंगे तो ये जो लोन अमाउंट है वो हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर होने के लिए प्रोसेसिंग में चली जाएगी। यहाँ पर आप देखोगे तो दस हज़ार रुपये की लोन है जो कि तीन से चार घंटे के अंदर इस भाई के बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगी। यहाँ पर बारह महीने का टेन्योर है, नौ सौ इक्यावन रुपये हर मंथ ई एम आई पे करना है और इंटरेस्ट अमाउंट यहाँ पर पंद्रह सौ रुपया बताई गई है। और रिपेमेंट शेड्यूल देखना चाहो तो यहाँ पर आपको लिंक मिलेगी, वहाँ पर क्लिक करके आप यहाँ पर इसका रिपेमेंट शेड्यूल भी देख सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप एप्लीकेशन से मात्र दो मिनट के अंदर लोन ले सकते हो। अब बात करते हैं कि इस एप्लीकेशन का नाम क्या है। तो दोस्तों इस एप्लीकेशन का नाम है चोलावन। एक RBI registered NBFC approve application है। इसके एनबीएफसी का नाम है Cholamandalam investment and finance company limited, जिनके द्वारा ही यहाँ पर लिमिट प्रोवाइड की जाती है। तो अगर आपको लोन की जरूरत है तो आप ए वाले एप्लीकेशन की तरफ आ सकते हो। मैंने यहाँ पर आपको ए टू जेड प्रोसेस बता दिया है, ठीक है। तो चलो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो like share comment and subscribe करना ना भूलें। तो चलो दोस्तों मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।